नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Success Educator के यूट्यूब चैनल पे। तो आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं क्लास नंबर सेवन, जिसमें हम जो है computer AWARENESS के क्वेश्चंस करेंगे। और आपसे एक क्वेश्चन है मेरा, आपको जो है सब्जेक्टिव तरीके से पढ़ना अच्छा लगता है या फिर ऑब्जेक्टिव तरीके से? तो दो तरीके हैं। ऑब्जेक्टिव तरीके से भी अच्छा है क्योंकि जो हिमाचल प्रदेश के एग्जामिनेशन रहते हैं वो उससे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर होते हैं वहाँ से ही डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। या फिर ज़्यादातर ये क्या करते हैं कि एसएससी के जो है कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन जो भी आए होते हैं वो ये उठा के डाल देते हैं। तो इस तरह से जो है ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव तरीके से करना भी अच्छा है और सब्जेक्टिव तरीके से भी करना अच्छा है। ओके, तो आप मुझे बता सकते हैं, आज फ़िलहाल मैंने जो है मिसलिनियस क्वेश्चन जो है सभी के सभी टॉपिक से रिलेटेड जो है क्वेश्चन यहाँ पे डाले हैं, नेटवर्किंग से, डीबीएमएस से, जो आपका कंप्यूटर फंडामेंटल है, कंप्यूटर हिस्ट्री है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। तो आप मुझे बता सकते हैं अगर आपको किसी स्पेसिफिक रिलेटेड सब्जेक्ट पे आपको वीडियो चाहिए। ओके, तो चलिए, और कल हमने वीडियो डाला था एक जिसमें कट ऑफ की बात की थी, तो उससे रिलेटेड एनालिसिस जो है आज ही हमारा आने वाला है, तो दोपहर तक जो है आपको वीडियो मिल जाएगी वो। ओके, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। नए स्टूडेंट चैनल को Subscribe कर लेना और साइड में बेल आइकन देखने को मिल जाएगा, उसे दबा लेना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आज हमारे पास, what is the name of the first computer. देखो first computer, very important question. पहला कंप्यूटर कौन सा था इंडिया का? तो वो था दोस्तों परम 8000। तो परम 8000 जो था ये इंडिया का फर्स्ट सुपर कंप्यूटर था। नेक्स्ट बात करते हैं, which of the following are components of CPU. CPU के कंपोनेंट्स कौन कौन से हैं यहाँ इनमें से? तो इनमें से आपको ये देखने को मिलेगा एएलयू और कंट्रोल यूनिट, ये दोनों के दोनों जो हैं ये कंपोनेंट होते हैं हमारे सीपीयू के, राइट, अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट और कंट्रोल यूनिट। नेक्स्ट चलते हैं, an electronic path that, that send signals from one part of computer to another. एक इलेक्ट्रॉनिक पाथ होता है जो कि सेंड करता है सिग्नल्स को एक पार्ट से दूसरे पार्ट्स में, ठीक है, कंप्यूटर के, उसे हम बोलते हैं बस। ठीक है, बस एक ऐसे वायर की तरह होता है, तो इसके थ्रू जो है सारे कंप्यूटर में सिग्नल्स जो हैं आपस में कनेक्टेड होते हैं और एक दूसरे के साथ संपर्क में रहते हैं। Okay, next is IP address version 4 in which format. IP version 4 जो आईपीवी फोर होता है आपका, तो किस किस फॉर्मेट में होता है वो? तो वो होता है आपका 32 बिट के फॉर्मेट में। और अगर आपसे पूछा जाए आईपीवी सिक्स कौन से फॉर्मेट में होता है, वो होता है आपका 128 बिट के फॉर्मेट में। ओके, तो आईपीवी सिक्स याद रखना 128 फॉर्मेट में होता है और आपका आईपीवी फोर होता है 32 बिट में।
Next is in banking, railways etcetera which computer are use. देखो बैंकिंग और रेलवे में कौन से कंप्यूटर यूज़ होते हैं, अगर आपको थ्योरी याद है, हमने थ्योरी में भी ये किया था कि कौन से कंप्यूटर यूज़ होते हैं यहाँ पे बैंकिंग और रेलवेज़ में। तो आपके जो मेन फ्रेम कंप्यूटर होते हैं वो आपके यूज़ होते हैं बैंकिंग और रेलवेज़ में। नेक्स्ट बात करते हैं which among the following first generation of computers had. तो फर्स्ट जनरेशन के जो आपके कंप्यूटर थे तो इनमें से कौन से माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर तो खैर वहाँ पे स्टार्ट नहीं हुए थे, तो किस टाइप के जो थे प्रोसेसर थे, तो वैक्यूम ट्यूब बेस्ड थे, ठीक है। वैक्यूम ट्यूब्स और मैग्नेटिक ड्रम बेस्ड जो थे आपके फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर थे। पहले आए वैक्यूम बेस्ड, उसके बाद आते हैं आपके ट्रांजिस्टर बेस्ड, फिर आते हैं इंटीग्रेटेड सर्किट, फिर फोर्थ जनरेशन में आपके माइक्रो प्रोसेसर और फिफ्थ जनरेशन में भी आपके माइक्रो प्रोसेसर रिलेटेड, माइक्रो प्रोसेसर वो थे। ओके, चलिए स्टार्ट आगे चलते हैं। रैम इज़ लोकेटेड, तो रैम कहाँ पे होती है इनमें से, तो आपको मालूम है कंप्यूटर की आपको नॉलेज है थोड़ी बहुत भी, तो आपको मालूम होगा इसका आंसर। मदरबोर्ड में जो है आपके रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है, राइट। और ये किस प्रकार की मेमोरी होती है, नॉन वॉलेटाइल होती है या वॉलेटाइल होती है, ये मुझे आप जो है कमेंट बॉक्स में बताएंगे। Next is if a computer provides database services to other then it will be known as. अगर कोई कंप्यूटर जो है डेटाबेस, डेटाबेस जो सर्विस प्रोवाइड करता है किसी को, तो उस कंप्यूटर को हम क्या बोलेंगे, तो ऑब्वियसली उस कंप्यूटर को हम बोलेंगे database service server. Okay, database provide करवाता है उसे हम बोलते हैं database server. Full form of URL, URL की फुल फॉर्म क्या होती है, तो उसकी फुल फॉर्म होती है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ठीक है। यूआरएल होता है आपका जैसे ऐसे करके W W W dot Google dot com ये करके जो होता है, ये आपका, इसे बोलते हैं हम यूआरएल। बेसिकली जो आपकी वेबसाइट खुलती है वो आईपी एड्रेस पे खुलती है, लेकिन आईपी एड्रेस याद करना काफ़ी डिफिकल्ट है, इसलिए जो है डोमेन नेम ज़रूरी है किसी भी वेबसाइट का, उसी के थ्रू ही जो है हम वेबसाइट पे लॉगिन करते हैं। Next is in which of the following form data is stored in computer. किस फॉर्म में जो है आपका डेटा जो है कंप्यूटर में स्टोर होता है, तो आपका जो है बाइनरी फॉर्म यानी कि जीरो और वन की फॉर्म में जो है आपका डेटा स्टोर होता है कंप्यूटर में। Technology used to provide internet by transmitting data over wires of telephone network is. तो टेक्नोलॉजी जो कि यूज़ की जाती है इंटरनेट को ट्रांसमिट करने में, ओके, जो टेलीफोन की वायर्स होती हैं उसे हम बोलते हैं डीएसएल, ठीक है। तो डीएसएल हम यूज़ करते हैं, अगर आप ब्रॉडबैंड यूज़ करते हैं तो आपको इसका आंसर मालूम होगा। Which level language is assembly language. तो असेंबली लैंग्वेज जो होती थी आपकी, तो कौन से लेवल की थी, तो उसे हम बोलते थे लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, ठीक है। हाई, उसके बाद आती हैं high level, high level language जैसे कि आपकी फोरट्रैन आ गई थी उस समय, फोरट्रैन थी, बेसिक थी, एल्गोल थी, ठीक है। तो इस टाइप की जो आपकी लैंग्वेज हुआ करती थी, इसे यहाँ से इनकी स्टार्ट होती है हाई लेवल लैंग्वेज की। लेकिन असेंबली लैंग्वेज को हम बोलते हैं लो लेवल लैंग्वेज। और आपकी सबसे पहले जो लैंग्वेज थी कंप्यूटर को यूज़ करने में वो थी आपकी मशीन लेवल, ठीक है, याद रखना वो थी फर्स्ट जनरेशन में machine language. Documents, movies, images and photographs are stored at. तो डॉक्यूमेंट होते हैं, मूवीज़, इमेजेस, आपके फ़ोटो जो आपके फोटोग्राफ्स होते हैं, बेसिकली आपका जो डेटा होता है नॉर्मली वो आपका कहाँ पे स्टोर होता है, तो वो आपका स्टोर होता है फाइल सर्वर में, राइट। तो फाइल सर्वर में यह स्टोर होता है। Which of the following is used in RAM? RAM में क्या यूज़ होता है, ठीक है। Which of the following is used in RAM? RAM किससे बनी होती है बेसिकली, तो वो होती है सेमीकंडक्टर, ठीक है, सेमीकंडक्टर होती है वो। रैम को हम बोलेंगे semiconductor. Who was the founder of Bluetooth? Very important question. Bluetooth का फाउंडर कौन था? तो ब्लूटूथ का फाउंडर था एरिक्सन, ठीक है। एरिक्सन कंपनी आपको मालूम है, सोनी, देखो सोनी और एरिक्सन जो थे आपस में मर्ज हो गए थे बाद में, राइट। लेकिन सबसे पहले आपने देखे होंगे एरिक्सन के फ़ोन आते थे, ओके, सेपरेटली। तो ब्लूटूथ की खोज भी एरिक्सन ने की थी। Who was the father of internet? Internet का फादर किसे बोला जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट। तो विन सर्फ जो है आपके, इनको बोला जाता है फादर ऑफ इंटरनेट, और ये थे फादर ऑफ कंप्यूटर, और ये थे father of C plus plus. Which is the most common language used in web designing? देखो वेब डिजाइनिंग में मोस्ट कॉमन लैंग्वेज क्या यूज़ होती थी, तो computer operator का जो आपका एग्जामिनेशन था उसमें भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ गया था, ठीक है। तो एच टी एम एल जो है आपकी ये वेब डिजाइनिंग रिलेटेड लैंग्वेज है, ठीक है, डी इसका राइट आंसर होगा। Which among the following is commonly use language in Android application? तो एंड्रॉयड एप्लीकेशंस में कौन सी लैंग्वेज यूज़ होती है इनमें से, तो ऑब्वियसली आपकी जावा लैंग्वेज जो है ये एंड्रॉयड एप्लीकेशन में बेसिकली यूज़ होती है। पी एच पी भी आपका वेब डेवलपमेंट में यूज़ होता है, ओके। सी प्लस प्लस आप गेम डेवलपमेंट में देख सकते हैं इसका काम, और सी का भी आप गेम डेवलपमेंट में ज़्यादातर इसका यूज़ होता है। Which operations are performed by RAM? RAM जो है इनमें से कौन सा ऑपरेशंस परफॉर्म करती है, तो ये रीड एंड राइट दोनों के दोनों ऑपरेशन जो है परफॉर्म करती है, राइट। नेक्स्ट चलते हैं, which among the following is secondary storage device. तो इनमें से आपको बताना है कि सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस कौन कौन सी होती है, कौन सी होती है बेसिकली। तो ये होती है आपकी हार्ड डिस्क, ठीक है। हार्ड डिस्क को हम बोलते हैं secondary storage device. RAM, diode, semiconductor जो है ये आपकी प्राइमरी बेस्ड है, राइट। रजिस्ट्री हो गई, कैशे हो गई आपकी, तो ये रैम जो है आपकी प्राइमरी है और हार्ड डिस्क जो है आपकी सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस बोलते हैं हम इसे। USB is which type of storage device? तो यूएसबी जो आपकी होती है ये कौन से टाइप की स्टोरेज डिवाइस है? तो दोस्तों ये है टर्शरी टाइप की, very important question. Tertiary type की जो है ये स्टोरेज टाइप हम बोलते हैं यूएसबी को।
Which program is run by BIOS to check hardware components are working properly while computer is turned on? तो किस प्रोग्राम को जो है रन होता है जब बायोस चेक करता है आपके हार्डवेयर कंपोनेंट्स को, ठीक है, कंप्यूटर के जो आपके हार्डवेयर कंपोनेंट्स है, जब BIOS basic input output system जो है आपका चेक करता है, ठीक है, क्या वो वर्किंग कर रहा है प्रॉपरली जब वो आप कंप्यूटर को ऑन करते हैं, तो ये वाला मेथड जो है प्रोग्राम आपका रन होता है पोस्ट। याद रखना पोस्ट जो है जब आप बायोस को, कंप्यूटर को ऑन करते हो तो बायोस चेक करता है हार्डवेयर कंपोनेंट्स को, तो पोस्ट जो प्रोग्राम है ये होता है। Random access memory is non volatile in nature, true और फॉल्स। मैंने पहले क्वेश्चन पूछा है, यहाँ पे आपको इसका आंसर मिल जाएगा। तो यहाँ पे इसका आंसर जो है फॉल्स होगा, ठीक है, नॉन वॉलेटाइल नहीं होती है, ये वॉलेटाइल तरीके से होती है। वॉलेटाइल कैसे होती है? वॉलेटाइल कैसे होती है? क्योंकि जब आप कंप्यूटर को ऑन करते हो तभी इसमें जो है डाटा चला जाता है। अगर आप कंप्यूटर बंद कर देते हो तो इनमें से डाटा भी निकल जाता है, ठीक है, तो इसका आंसर होगा फॉल्स। नेक्स्ट है M P G is an file extension of which type of files. M P G जो है किस फाइल टाइप की एग्जांपल है एम पी जी? तो ये है आपकी ऑडियो की। ओके, एम पी जी फॉर्मेट होता है आपका ऑडियो का format. Where BIOS is store, BIOS कहाँ पे स्टोर होते हैं आपके कंप्यूटर में? तो ये होते हैं आपके फ्लैश मेमोरी चिप में, राइट। याद रखना फ्लैश मेमोरी चिप में जो है आपके बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम जो है ये स्टोर होता है। Full form of EXIF, EXIF की फुल फॉर्म क्या होती है? तो इसकी फुल फॉर्म होती है executable image file format, right. तो सी इसका ऑप्शन होगा executable image file format. BIOS किस लिए यूज़ होते हैं? BIOS is used for updating system information on network, loading operating system, it helps in routing, it takes input from keyboard and other devices. तो बेसिकली जो है आपका लोडिंग जो आपकी कंप्यूटर की होती है उस लिए हम यूज़ करते हैं बायोस को। Which type of switching is used in internet? Internet में किस टाइप की स्विचिंग यूज़ होती है? तो इंटरनेट में आपकी जो है पैकेट स्विचिंग यूज़ होती है, याद रखना पैकेट स्विचिंग जो है आपकी इंटरनेट में यूज़ होती है। तो ये थे आज के क्वेश्चन दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जो कि आपकी शाम को आएगी छः बजे, उसमें हम कुछ और क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। तो आप अपना सुझाव दे सकते हैं वीडियो के नीचे कि आपको सब्जेक्टिव तरीके से पढ़ना है या फिर ऑब्जेक्टिव तरीका ही ऐसे अच्छा है, तो बता सकते हैं। और एनालिसिस का वीडियो जल्द आने वाला है, तो नए स्टूडेंट जो है जुड़ जाना हमारे साथ। जो है कि क्लासेस हमारी ऑलरेडी चल रही हैं, पहले हम जो है कंप्यूटर का सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद जो है हम अदर सब्जेक्ट्स भी देख लेंगे। ओके, जैसे कि आपका रीजनिंग है, इंग्लिश है, ये भी हम चेक कर लेंगे। ओके, तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।